आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर 5 Arithmetic Progression की exercise 5C और exercise 5C के क्वेश्चन हम लोगों ने 40 तक के पिछली वीडियो में कर लिए हैं। तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 41 से। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है 41 वाला, कह रहा है find the sum of first 51 term of an AP whose second and third term are 14 and 18 respectively. तो क्वेश्चन कह रहा है कि भैया शुरुआत के 51 टर्म का हमें यहाँ पर क्या बताना है, सम बताना है, और हमें यहाँ पर गिवन है सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म गिवन है। ठीक है, बस यही दो चीज गिवन है और बताना क्या है, 51 टर्म का सम बताना। तो क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, बहुत ही बिल्कुल हलवा है, इजी आसान, बिल्कुल कुछ भी कहो उससे भी ज़्यादा आसान है, मगर करना कैसे है जब तक यही नहीं पता होगा ना तब तक ईजी नहीं लगेगा। तो देखो यहाँ पर ना हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले फॉर्मूला लिख देते हैं। किसका फॉर्मूला लिखेंगे, सम का। सम का फॉर्मूला क्या होता है, एस एन। यहाँ पर देखो फॉर्मूला हो जाएगा S N equals to N by two, ठीक है, ब्रैकेट में हो जाएगा two A plus N minus one into D, ये होगा हमारा फॉर्मूला। Got it. अब हमें क्या करना है, अब हमें सिंपल सा यहाँ पर क्या लिखना है, एस एन है, यहाँ पर एन बाई टू है, ये two A plus N minus one into हमारे पास डी है। अब यहाँ पर बताओ इस फॉर्मूले के लिए हमें ए और डी चाहिए, क्या यहाँ पर ए और डी दिख रहा है? नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा ना। तो ए और डी को हमें पहले करना पड़ेगा फाइंड। कैसे फाइंड करेंगे वो देखो, डी फाइंड करना तो बहुत ही आसान है। देखो किसी, देखो जैसे हमारे पास पूरी एपी होती थी, एपी में किसी भी दो टर्म के बीच का डिफरेंस निकाल लेते थे तो हमें डी मिल जाता था। तो यहाँ पर हमारे पास दो टर्म दिए गए हैं, एक तो ती-, दूसरा, एक तो तीसरा। तो हम लोग डिफरेंस निकालेंगे तीसरे का और दूसरे के बीच का, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास 18 माइनस 14, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 4। तो यहाँ पर हमें डी क्या मिल गया है, 4 मिल गया। इतना क्लियर हो गया। अब देखो डी तो हमें मिल गया, मगर ए अभी नहीं हमें पता। तो ए को हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, तो ए को फाइंड करने के लिए हम लोग यहाँ लिखेंगे A equals to T two minus करेंगे डी, ठीक है। अब टी टू यहाँ पर क्या है हमारे पास, टी टू है हमारे पास 14, टी टू भैया हमारे पास 14 है और डी हमारे पास है यहाँ पर 4, और माइनस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 10। तो देखो ए भी हमको मिल गया है, ए कितना मिल गया है 10 और डी मिल गया हमें 4। अब सिंपल सा इस फॉर्मूले में रखेंगे और हमें आंसर मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन ने क्या कहा था कि 51 टर्म का निकालना है, तो एन की जगह पे हम लोग 51 करेंगे, इक्वल्स टू एन की जगह पे हमने 51 बाई टू कर दिया और यहाँ पर हमने किया टू इंटू ए मतलब 10 प्लस एन माइनस वन मतलब 51 माइनस यहाँ कर दिया 1 इंटू डी, तो डी की जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, 4 कर देंगे। गॉट it, ये हो गया। अब इसको देखो, इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं 51 बाई टू फिफ्टी वन बाई टू, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी और यहाँ पर प्लस फिफ्टी इंटू फोर, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फिफ्टी वन बाई टू, ये हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी प्लस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी ज़ीरो। इसको ऐड कर देंगे तो ऐड करने में यहाँ हमें मिलेगा फिफ्टी वन बाई टू, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास टू ट्वेंटी और ये इससे कैंसिल तो वन टेन हो जाएगा। अब वन इंटू टेन इसका मल्टीप्लाई हम लोग करते हैं तो यहाँ पर हमें कितना मिलेगा, ये हो जाएगा हमारे पास ओके फिफ्टी फाइव फिफ्टी सिक्स, तो फाइव सिक्स वन ज़ीरो यहाँ पर ये मिलेगा, फाइव सिक्स वन ज़ीरो हमें यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो एस फिफ्टी वन हमें कितना मिल जाएगा, ये मिलेगा फाइव सिक्स वन ज़ीरो, यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी वन का आंसर। क्लियर है? देखो कितना सिंपल है और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 42 में। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन 42 है ये कह रहा है कि जो स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं उन्होंने डिसाइड किया कि स्कूल के आसपास कुछ प्लांट लगाने हैं, मगर उन्होंने इस तरह से डिसाइड किया कि अगर कोई एक क्लास में पढ़ता हो फर्स्ट क्लास में, तो वो अपनी क्लास से डबल प्लांट लगाएगा। जैसे कि कोई फर्स्ट क्लास में है तो वो दो प्लांट लगा रहा है, अगर कोई सेकंड क्लास में है तो वो चार प्लांट लगा रहा है, अगर कोई थर्ड में है तो वो छः प्लांट लगा रहा है। इस तरह से वो लोग प्लांट लगा रहे हैं। अब टोटल नंबर ऑफ क्लासेस जो है स्कूल में वो वन टू ट्वेल्व है, मतलब एक से लेकर ट्वेल्व तक के बच्चे प्लांट लगा रहे हैं। और कैसे लगा रहे हैं अभी बताया ना कि अपनी क्लास से डबल प्लांट लगा रहा है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब ये भी क्वेश्चन ने कहा है कि हर एक क्लास में दो सेक्शन है, कितने हैं, दो सेक्शन है। और यहाँ पर क्वेश्चन ने पूछा है find how many trees were planted, मतलब कितनी ट्री इन लोगों ने लगाई, मतलब number of tree, sum of tree, ये पूछा है क्वेश्चन ने। क्या पूछा है, sum of tree, total tree, ठीक है। तो जब कभी भी हमसे क्वेश्चन सम की बात करता था तब हम लोग कौन सा फॉर्मूला लगाते थे, एस एन वाला लगाते थे ना। तो चलो अब इसके हम लोग सोल्यूशन को देखते हैं। तो यहाँ पर ना हमें क्या बताना है, सम ऑफ ट्री बताना, ठीक है। अभी अभी हमने आपको बताया। अब इसकी एपी कैसे बनेगी उसको समझो। सबसे पहले एपी को समझो। अब यहाँ पर टोटल हमारे पास क्लास थी वन से लेकर ट्वेल्थ तक की, वन टू ट्वेल्व क्लासेस हैं हमारे पास, ठीक है। अब मान लो कोई फर्स्ट क्लास में पढ़ता है तो कितने पेड़ लगाएगा, अपने से डबल, तो यहाँ पर हो जाएगा टू। अब कोई सेकंड क्लास में पढ़ता है तो वो कितने प्लांट लगाएगा, वो लगाएगा इससे ज़्यादा, मतलब टू से ज़्यादा कितना हो जाएगा फोर, मतलब टू का डबल क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, तो यहाँ लिख दिया हमने फोर, ठीक है। अब ऐसे ही हम लोग आगे करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स तीसरे क्लास में, अगर चौथे क्लास में होगा तो वो एट, पाँचवें में होगा दस। इसी तरह से हमारे पास किस क्लास तक लगेंगे, ट्वेल्थ क्लास। अब जो ट्वेल्थ क्लास में वो कितने लगाएंगे, अपने क्लास से डबल, तो यहाँ पर हो जाएंगे ट्वेंटी फोर, यहाँ पर ये लोग लगा देंगे। क्लियर हो गई इतनी बात। तो ये बन गई हमारी एक एपी, ठीक है। अब एपी में हमसे क्वेश्चन ने ये पूछा है कि ये बताओ कि कितने प्लांट लगेंगे, तो यहाँ पर सम की बात आ रही है, टोटल प्लांट सम, तो सम वाला हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे S N equals to N by two और यहाँ पर हो जाएगा ए प्लस एल, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। अब ए प्लस एल वाला फॉर्मूला इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इस एपी में हमें लास्ट टर्म यहाँ पर पता है, अगर नहीं पता होता तो हम लोग ये वाला फॉर्मूला ना लगाते हैं। इतनी बात क्लियर। अब आगे आ जाओ, यहाँ पर एन क्या है, एन क्या है पता है, नंबर ऑफ टर्म हमारे पास क्या है नहीं पता, चलो अभी हम बताते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म है हमारे पास ट्वेल्व। अब कहोगे ट्वेल्व कैसे, हमारे पास टोटल क्लासेस कितनी हैं ट्वेल्व है ना, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ट्वेल्व, ठीक है। ये ट्वेंटी फोर मत लिख देना क्योंकि ये ट्वेंटी फोर हमारा लास्ट है। ट्वेंटी फोर का मतलब ये हो रहा है कि यहाँ पर इतने पेड़ लगाए जा रहे हैं ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। अब कितनी क्लासें हमारे पास ये थी, ट्वेल्व क्लासें, तो यहाँ पर हमने कर दिया टू, ठीक है, ट्वेल्व बाई टू। ए हो रहा है हमारे पास फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या हो जाएगा टू, और प्लस यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास एल मतलब लास्ट टर्म जो कि हो जाएगा ट्वेंटी फोर। गॉट इट, ये हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स और यहाँ पर हो जाएगा सॉरी मल्टीप्लाई में यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर six three twelve fifteen one fifty six आ गया। तो एस एन आ गया हमारे पास वन फिफ्टी सिक्स, ठीक है। ये आ गया हमारे पास एस एन, मतलब कि इतने स्टूडेंट ने, मतलब टोटल स्टूडेंट ने इतने पेड़ लगाए। मगर यहाँ पर क्वेश्चन ने ये भी कहा था कि हर एक क्लास में दो सेक्शन है, हर क्लास में दो सेक्शन है। हमने अभी सिर्फ एक क्लास की बात की है, मगर क्वेश्चन ने ये भी कहा था कि हर एक क्लास में दो सेक्शन है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, पहले यहाँ पर स्टेटमेंट लिख देते हैं, each class, each class has two section, two section. Clear हो गई इतनी बात। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास प्लांट क्या हो जाएगा, देखो टोटल प्लांट्स, टोटल प्लांट्स हो जाएंगे वन फिफ्टी सिक्स इंटू टू कर देंगे, इक्वल्स टू हो गया थ्री हंड्रेड ट्वेल्व। बस यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का आंसर। देखो आधे पेज में भी ये नहीं आया, कितना सिंपल सा ये क्वेश्चन था, है ना, कितना इजी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री दिया गया है, ये क्वेश्चन कोई क्वेश्चन नहीं भाई साहब, ये क्वेश्चन नहीं है, इसको बोलेंगे कि ये एक गेम है, ठीक है। गेम से ही क्वेश्चन कर दिया गया। तो देखो यहाँ पर गेम कैसा है, गेम ये है कि हमारे पास ये पूरी एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, और एक स्ट्रेट लाइन में शुरुआत में ही एक बकेट रख दी गई है, ठीक है। अब बकेट रख दी गई, फिर उसके पाँच मीटर बाद एक पोटैटो रखा गया, फिर उसके तीन मीटर बाद पोटैटो, फिर तीन तीन मीटर में पोटैटो रख दिया गया, ठीक। इतनी बात समझ में आई। क्या कहा कि एक स्ट्रेट लाइन है, तो पूरी एक स्ट्रेट लाइन है हमारे पास। अब इस स्ट्रेट लाइन के स्टार्टिंग में एक बकेट रख दी गई है, बाल्टी रख दी गई है, ठीक है। अब इस बाल्टी से पाँच मीटर दूर एक पोटैटो रखा गया है, फिर पोटैटो से दूसरा पोटैटो रखा गया तीन मीटर की डिस्टेंस में, फिर ऐसे ही सारे तीन तीन मीटर की डिस्टेंस में पोटैटो को रख दिया गया है। इतनी बात क्लियर। अब यहाँ पर गेम शुरू होता है। गेम क्या कहता है कि यहाँ पर कोई एक बंदा खड़ा है, ठीक है, वो बंदा यहाँ से दौड़ के जाएगा और इस पोटैटो को उठाएगा, फिर इसमें डाल देगा।
फिर यहाँ से दौड़ के जाएगा, इस पोटैटो को उठाएगा, फिर इसमें डालेगा जाके, फिर दौड़ के जाएगा, इसमें उठाएगा, इसको उठाएगा और फिर डालेगा। इसी तरह ऐसा करते करते लास्ट तक वो करेगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन है ये पूछ लिया है कि इस ये बार बार करते करते इसने कितनी डिस्टेंस कवर कर ली है, ये क्वेश्चन ने पूछा है, ठीक है। अब हम लोग कैसे बताएंगे, देखो अब सीधे इसकी डिस्टेंस बता दोगे तो हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर जो बंदा है पोटैटो को उठा के इसमें डाल रहा है ना, वो एक बार यहाँ से गया इधर, ठीक है, फिर यहीं से दोबारा इधर गया, तो ये पाँच मीटर की डिस्टेंस उसने दो बार दौड़ी है, एक बार ले जा लेने के लिए, एक बार इसी को उठा के इसमें डालने के लिए, ठीक है। फिर जब दोबारा वो इसमें गया ना, तो ये पाँच से क्या हो गया, तीन मीटर और जुड़ गया है। देखो पहले यहाँ से यहाँ तक पाँच था, अब इधर से लेकर यहाँ तक कितना हो जाएगा, पाँच प्लस तीन, क्योंकि ये रखे हुए हैं तीन मीटर की डिस्टेंस में। इसने ये वाला उठा लिया, अब इसको कवर क्या करना, पाँच मीटर ये और तीन मीटर ये, पाँच तीन क्या हो जाएगा, आठ मीटर कवर करना है। तो आठ मीटर इधर जाएगा, फिर आठ मीटर फिर वापस आएगा, फिर इसी तरह वो चलता जाएगा। तो टोटल यहाँ पर देखो कितने रखे हैं और कैसे करना है इसको हम लोग अभी समझते हैं, ठीक है। इसी तरह देखो यहाँ पर ये नहीं बताया गया कितनी पोटैटो रखे हैं, बस इस तरह रखे हैं ये बोल दिया गया है, इतना याद रखना, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे वो समझो। क्वेश्चन समझ में आ गया, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। जैसे कि जैसे हमने क्वेश्चन नंबर 42 किया ना, बिल्कुल उसी तरह है। तो देखो यहाँ पर ना हम लोग क्या करेंगे, बहुत ही ध्यान से समझना। पहले तो हम लोग इसमें इसको लिखेंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ पर हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर 42। अब इसको ध्यान से समझना कि उसने जो टोटल डिस्टेंस कवर किया उसको कुछ इस तरह हम लोग बनाने क्या जा रहे हैं, हम लोग बनाएंगे एपी। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं total distance, total distance in metre to be covered, ठीक है, to be covered for first, second, third potato and so on. अब देखो फिर से हमने ये बना दिया, ठीक है। अब यहाँ पर इसको देखते जाएंगे और करते जाएंगे। अब हम लोग एपी बना रहे हैं, ये हमारी है एक बकेट, गॉट इट। ये यहाँ से पहला पोटैटो हमारा यहाँ रखा है और इसके बीच की जो डिस्टेंस है फाइव मीटर है, और दूसरा पोटैटो हमारा यहाँ पर है, इसकी बीच की डिस्टेंस है तीन। अब इसी तरह खूब सारे हमारे पोटैटो रखे हैं तीन तीन मीटर की डिस्टेंस में, गॉट इट. इतनी बात देखो क्लियर हो गई, तीन तीन मीटर की डिस्टेंस में हमारे खूब सारे पोटैटो ये ऐसे पड़े हैं। अब बंदे ने क्या किया, उठा, बंदा यहाँ से दौड़ के गया, इसको उठाया, तो उसने कितना चला, हम यहाँ पर देखो एपीएम बना रहे हैं, यहाँ पर एपी बंदा दौड़ के यहाँ गया तो कितना उसने कवर किया डिस्टेंस, फाइव मीटर के। फिर दौड़ के फिर यहाँ पर वापस आया तो फिर उसने कितनी कवर की, फाइव मीटर की। तो फाइव मीटर में हम लोग उसने क्या किया, दो बार कवर किया ना, एक बार जाने में एक बार आने में, तो फाइव इंटू हम लोग क्या कर देंगे, टू कर देंगे। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। एक एपी ये हो गया। अब फिर उसने क्या किया कि उसने दौड़ के गया, जब ये उठा लिया इस इस वाले पोटैटो को उठाया तो पाँच मीटर ये और तीन मीटर ये, टोटल कितने हो गए, आठ मीटर। कितने हो गए, आठ मीटर। तो यहाँ पर हमने लिखा फाइव मीटर प्लस थ्री मीटर। ये बात समझ में आई कैसे हुई? देखो यहाँ तक की डिस्टेंस थी फाइव, अब इसने ये तो उठा लिया है, अब इसको ये वाला उठाना है तो इसे तीन मीटर और दौड़ के जाना पड़ेगा ना, तो फाइव मीटर प्लस किया हमने थ्री मीटर। अब एक बार दौड़ के यहाँ गया, फिर दौड़ के फिर वापस आएगा तो क्या होगा, डबल वो कर रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा टू। अब इसी तरह इसको यहाँ पर जाना है तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास फाइव। देखो पहले यहाँ से दौड़ के यहाँ जाएगा तो फाइव मीटर यहाँ लिख दिया, प्लस हो गया थ्री मीटर कर दिया, और यहाँ पर भी हो जाएगा प्लस थ्री मीटर, तो कर दिया प्लस थ्री मीटर। अब यहाँ पर दौड़ के यहाँ जाएगा तो यहाँ से वापस भी तो आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा टू टाइम, दो बार दौड़ लगा रहा है, एक बार जाने में एक बार आने में, इसी तरह वो चलता चला जाएगा। ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं, बस तीन हमने बना लिया, डैट्स इनफ, ठीक है। अब इसको हम लोग अगर कर दें तो अगर ध्यान से देखो कि यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, सब में टू टू है, तो हम इसको टू को कॉमन ले लेते हैं। अंदर हमारी एपी बनेगी फाइव और यहाँ पर बन जाएगी एट, कॉमा यहाँ बन जाएगी हमारे पास पाँच तीन आठ नौ दस ग्यारह, तो यहाँ पर हो गई इलेवन एंड सो ऑन, ठीक है। कहाँ तक बनेगी हमारी टेन टर्म तक ना, two ten terms, two ten terms, clear है। इतनी बात समझ में आ गई, ये एपी हमारी बनती चली जाएगी, समझ में आ गया। अब आगे देखो टेन ही टर्म्स थे ना, एक बार क्लियर, हाँ देयर आर टेन पोटैटो. हाँ देखो अभी हमने बताया कि हमें पोटैटो नहीं पता है, मगर यहाँ पर पोटैटो हमें पता है कितने थे, टेन थे, ठीक है। तो यहाँ पर कहाँ तक दौड़ेगा ये, टेन टर्म्स तक हो जाएगा। देखो फर्स्ट टर्म इसको बोल दिया, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten, ये चीज़ क्लियर हो गया इतना। अब यहाँ पर क्वेश्चन ने ये कहा था टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस की बात कर दी, टोटल जब कभी भी एपी में टोटल की बात करता है तो हम लोग कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, एस एन वाला। तो एस एन का फॉर्मूला हो जाएगा हमारे पास एन बाई टू, ठीक है, N by two, two A plus two A plus N minus one into हो गया हमारे पास डी हो गया, ये फॉर्मूला लगाएंगे। मगर यहाँ पर हम लोग टू का भी मल्टीप्लाई कराएंगे। अब टू का मल्टीप्लाई क्यों कराएंगे पता है, देखो यहाँ पर हमारे पास क्या है, टू है, आगे हमने टू कॉमन ले रखा है, यहाँ पर करा देंगे बस। फॉर्मूला हमारा सिर्फ इतना ही है, मगर यहाँ पर देखो टू है हमारे पास, इसलिए हमने टू का यहाँ पर मल्टीप्लाई कराया, बस इसलिए। अब सिंपल से इसको रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ लिखा टू इंटू एन, एन की जगह में हम लिखेंगे टेन, क्योंकि टेन पोटैटो है, ठीक है। गलती से हमने बोल दिया कि हमें पता नहीं कितने पोटैटो, मगर टेन पोटैटो हैं उसमें। यहाँ लिख दिया टू इंटू ए, ए मतलब होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या है, फाइव है, प्लस यहाँ पर हो गया एन माइनस वन मतलब टेन माइनस यहाँ पर कर दिया वन इंटू क्या है हमारे पास डी, डी मतलब इनके बीच का डिफरेंस, तो एट माइनस फाइव के बीच का डिफरेंस क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा थ्री, गॉट इट। अब यहाँ पर हो जाएगा टू से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिर्फ टेन आ जाएगा। एक सेकंड, इसलिए तो हमारा पूरा ठीक है ना, टेन आ जाएगा ये, और यहाँ पर हो गया हमारे पास टेन और ये हो जाएगा नाइन और थ्री, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा टेन मल्टीप्लाई थर्टी सेवन, और इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ सत्तर आ जाएगा, और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का आंसर। थ्री हंड्रेड सेवेंटी मीटर वो रन कर लेगा ये टेन पोटैटो को उठाने में, है ना। कितना सिंपल इजी, बहुत ही इजी, बहुत ही आसान तरीके से हम आपको सारे क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। तो डरना नहीं है, बस समझना है। अब आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ओके था हमारे पास, अच्छा ये फोर्टी थ्री था, हमने गलती से गलती से फोर्टी टू कर दिया, ठीक है। तो 43 हमारा कंप्लीट हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 44 में। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 44 है इसको भी समझो। तो ये क्वेश्चन नंबर बिल्कुल 43 की तरह सेम स्टोरी है, सेम इसका जो कैलकुलेशन सोल्यूशन जो कि होगा सब कुछ सेम ही है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि भैया एक गार्डनर है, ठीक है। गार्डनर के पास यहाँ पर मान लो रखा हुआ है टैंक, ठीक है, और यहाँ पर लगे हुए हैं पाँच पाँच मीटर की डिस्टेंस में पेड़, ठीक है। अब गार्डनर क्या करेगा, पानी को लेगा यहाँ से और पहले वाले पेड़ को देगा, फिर वापस जाएगा, फिर पानी देगा दूसरे वाले पेड़ को, फिर वापस जाएगा, फिर पानी देगा तीसरे वाले पेड़ को, फिर वापस जाएगा, फिर पानी उठाएगा, फिर ऐसे इसी तरह करते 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 वो 25 पेड़ तक पानी पहुंचाएगा, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर एक बात याद रखना कि यहाँ पर जो टैंक है और टैंक से लेकर जो पहला पेड़ है उसके बीच की जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर है। कितनी है, 10 मीटर है, ठीक है। क्वेश्चन को फिर समझो। क्वेश्चन ने ये कहा है कि हमारे पास एक टैंक है और उस टैंक से पहले पेड़ की जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर है, ठीक है। अब फिर जो पहला पेड़ है उस पेड़ से दूसरे पेड़ की जो डिस्टेंस है वो 5 मीटर है, दूसरे से तीसरे पेड़ की डिस्टेंस है 5 मीटर, तीसरे से चौथे पेड़ की डिस्टेंस है 5 मीटर एंड सो ऑन। इसी तरह से सभी पेड़ की डिस्टेंस है आपस में 5 मीटर है, ठीक है। क्लियर इतनी बात। अब सोचो यहाँ पर गार्डनर ने यहाँ से पानी उठाया और पहले पेड़ को दिया, ठीक है, फिर वापस गया, फिर पानी उठाया, फिर दूसरे पेड़ को दिया, फिर वापस गया, फिर ऐसे ही करते करते वो ट्वेंटी फिफ्थ पेड़ तक पानी उसने दे दिया। अब हमें यहाँ पर बताना है कि गार्डनर ने टोटल कितनी डिस्टेंस कवर की, ठीक है। बहुत सिंपल है। तो देखो कैसे करना है उसको अभी हम फिर से बताते हैं। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 43 का ही कॉपी है ये, किसका है, 43 का कॉपी, जो कि हमने अभी पिछली ही क्वेश्चन में ही किया हुआ है।
तो यहाँ पर देखो टोटल डिस्टेंस की बात की है तो यहाँ पर हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे एस एन का, किसका, एस एन का। तो एस एन का फॉर्मूला होता है S N by N by two, यहाँ पर हो जाएगा two A plus N minus one into D होता है। गॉट इट, ये होता है फॉर्मूला। अब बात आती है कि इसमें ए है नहीं कहीं, डी है नहीं कहीं, तो निकालेंगे कैसे ए और डी को। तो देखो भैया ऐसे निकालेंगे। यहाँ पर ना हमारे पास जो, यहाँ पर हमारे पास जो गार्डनर है वो यहाँ पर टैंक के पास खड़ा है। अब वो टैंक से गया है पहले पेड़ की तरफ, किसकी तरफ गया, पहले पेड़ की तरफ। तो उसने डिस्टेंस कितनी कवर की, उसने डिस्टेंस कवर की टेन, कितनी कवर की, टेन। यहाँ पर एपी बना रहे, एपी इज, ठीक है, उसने डिस्टेंस कवर की टेन। फिर वो वापस भी तो आया यहाँ पर टैंक के पास, तो फिर से उसने डिस्टेंस कितनी कवर की, टेन, तो टेन यहाँ पर होगा, मतलब वो दो बार टेन की डिस्टेंस को कवर कर रहा है। तो यहाँ पर टेन प्लस टेन भी लिख सकते हो या फिर टेन इंटू ट्वेंटी लिख दोगे। देखो टेन प्लस टेन करोगे तो भी ट्वेंटी, sorry ten plus ten plus ten भी लिख सकते हो और टेन इंटू टू भी लिख सकते हो, ठीक है। या फिर देखो ऐसे करोगे टेन प्लस टेन लिखोगे तो भी ट्वेंटी आएगा, टेन इंटू टू लिखोगे तो भी ट्वेंटी आएगा। इसका मतलब ये हो रहा है कि जो उसने दस मीटर की डिस्टेंस को दो बार कवर किया, इतनी बात क्लियर। अब उसने क्या किया कि फिर से पानी उठाया, फिर दूसरे पेड़ के पास गया, तो ये टेन मीटर की ये डिस्टेंस कवर की और साथ में पाँच मीटर की ये डिस्टेंस कवर की, तो टेन प्लस फाइव हो गया, ठीक है। तो यहाँ लिख दिया हमने टेन प्लस यहाँ पर कर दिया हमने फाइव, ठीक है। फिर जब यहाँ से पानी उसने पेड़ को दिया, फिर वापस गया, तो फिर से उसने दो चक्कर लगा दिए, तो यहाँ पर टू का हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसी तरह इसमें फिर से आ जाओ, फिर इसने पानी उठाया, फिर यहाँ से ये गया तीसरे पेड़ में, तो यहाँ पर दस मीटर ये, पाँच मीटर ये, पाँच मीटर ये, ten plus five fifteen plus twenty metre, कितने मीटर हो गया, ten metre plus five metre plus five metre गया वो, ठीक है। फिर जब पानी उसने यहाँ पर डाला, फिर वापस गया पानी लेने, तो ये बीस मीटर यहाँ चला, बीस मीटर यहाँ चला, तो ये क्या हो रहा है, दो बार चल रहा है। तो इसी तरह हमारी एपी बनेगी ट्वेंटी फिफ्थ तक, ठीक है। कहाँ तक चलेगी, ट्वेंटी फिफ्थ टाइम चलेगा ये। गॉट इट, इतनी बात क्लियर हो गई। अब आगे देखो इसको सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पर इसको सॉल्व देखो, सब में हमें देखो टू टू दिख रहा है, तो टू को कॉमन ले लिया हमने। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास कितना, यहाँ पर आ जाएगा टेन, यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी एंड सो ऑन। ऐसे हमारी पूरी एपी चलती चली जाएगी, ठीक है। अब इसमें से बताओ ए क्या है, ए हमारा हो जाएगा यहाँ पर टेन और यहाँ पर डी हो जाएगा हमारे पास फाइव। ये हमारी एपी है, तो फर्स्ट टर्म हो जाता है ए और इनके बीच का डिस्टेंस हो जाता है हमारे पास फाइव, है ना, इनके बीच का डिस्टेंस डी जो कि है फाइव, क्लियर। अब इसको उठाएंगे एस एन के फॉर्मूले में रख देंगे, तो ये एस एन, एन की जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, ट्वेंटी फाइव लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर टोटल ट्री हमारे पास कितने हैं, ट्वेंटी फाइव है। तो एन की जगह पे हमने ट्वेंटी फाइव बाई टू कर दिया और यहाँ पर किया टू इंटू ए, मतलब यहाँ पर हो गया हमारे पास ten plus N minus one, N की जगह पे हमने क्या किया ट्वेंटी फाइव माइनस वन कर दिया और माइनस वन कर दिया इंटू डी, तो डी की जगह पे हमने किया फाइव।
तो यहाँ पर लिखा हमने twenty five by two, twenty five by two कर दिया, यहाँ कर दिया हमने ट्वेंटी और यहाँ पर प्लस कर दिया हमने ट्वेंटी फोर इंटू फाइव कर दिया, ठीक है, ये हमने किया। अब इसको देखो कैसे करेंगे, यहाँ पर हो गया ट्वेंटी फाइव बाई टू और यहाँ पर हो गया हमारे पास ट्वेंटी प्लस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फाइव टू ज़ा टेन इलेवन ट्वेल्व, तो यहाँ पर हो गया हमारे पास एक सौ बीस। इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास twenty five by two into कर दिया वन फोर्टी कर दिया, ये हो गया हमारे पास सेवेंटी, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव थ्री सेवन टू ज़ा फोर्टीन और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास कुछ गड़बड़ हो जाएगा। ओके, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन फोर्टी और हम लोग यहाँ पर इसको डिवाइड कर देंगे टू से, तो हमें यहाँ पर मिलेगा सेवेंटी, ठीक है। जब हमें सेवेंटी मिलेगा तो सेवेंटी का इसमें हम लोग कर देंगे मल्टीप्लाई, तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सॉरी सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव हो जाएगा, फाइव थ्री सेवन टू ज़ा fourteen, fifteen sixteen seventeen, one seven five zero मिलेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ हम लोगों को भूल गए, क्या भूले पता है, यहाँ पर भूले ये इस टू को, ये टू भी तो आएगा, तो टू हमारा कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है, इस जगह पे। तो यहाँ पर होगा टू, यहाँ पर भी होगा हमारे पास टू, यहाँ पर भी होगा हमारे पास टू और यहाँ पर भी होगा हमारे पास टू। इसको पीछे कर देते हैं टू, ठीक है। तो इसको हम लोग करते हैं टू का मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर टू फाइव टू ज़ा टेन, फोर्टीन फिफ्टीन, कैरी वन टू टू ज़ा फोर और, और टू और थ्री, तो थ्री फाइव डबल ज़ीरो इतने मीटर की वो डिस्टेंस को करेगा कवर पूरे में पानी डालने के लिए। तो देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है और कितना इजी है, बस देखने में देखो कितना बड़ा लग रहा है, इत्तू सा, बिल्कुल इत्तू सा आंसर है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 45 में। Question 45, a sum of 700 rupees is to be used to given 7 cash prize to students of a school for their overall academic performance. If each prize is 20 less than its preceding prize, find the value of each prize. अब देखो क्वेश्चन नंबर 45 ने ये कहा है कि भैया यहाँ पर, आ, मान लो कोई क्या था, परफॉर्मेंस के बेस पे बच्चों को क्या दिया जा रहा था, प्राइस दिया जा रहा था, ठीक है। टोटल प्राइस देना है 7 लोगों को। अब टोटल प्राइस मनी है सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड है। तो अब यहाँ पर 700 को किस तरह दिया जाएगा, कितना कितना दिया जाएगा, ये हमें बताना है, ठीक है। कितना कितना हर एक स्टूडेंट को दिया जाएगा ये बताना है। तो देखो क्वेश्चन ने ये कहा है कि पहले वाले को जितने भी रुपए मिलेंगे तो उससे उस रुपए से 20 रुपए कम दूसरे वाले को मिलेंगे, फिर दूसरे वाले को जितने रुपए मिलेंगे उससे 20 रुपए कम तीसरे वाले को मिलेंगे। तो इसको कुछ इस तरह से समझो, मान लो पहले वाले को 100 रुपये मिल रहा है तो दूसरे जो वो आएगा ना दूसरी प्लेस में उसको 100 में से 20 रुपये कम मिलेगा, जैसे कि 80 रुपये मिलेगा, ठीक है। तीसरे वाले को 80 में 20 रुपये कम मिलेगा, 60 रुपये मिलेगा, और चौथे वाले को 60 में 20 रुपये कम मिलेगा तो कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। इस तरह से प्राइस दिया जा रहा है। अब ये बताना है कि हर एक बच्चे को कितना कितना रुपए मिल रहा है, ये बताना है। तो बहुत सिंपल है, कैसे करेंगे देखो, अभी दो मिनट में ये खत्म हो जाएगा। यहाँ पर टोटल हमारे पास प्राइस मनी कितनी है भाई, टोटल जो प्राइस मनी है वो है सेवन हंड्रेड। कितनी है? सेवन हंड्रेड। इसको हम लिख लेते हैं। टोटल, टोटल हमें कितना मिला है? रुपीज़ सेवन हंड्रेड मिला, ठीक है, इतनी बात क्लियर। अब नंबर ऑफ कैश प्राइस कितना है, यहाँ पर लिख दिया number of cash, cash price. तो नंबर ऑफ कैश प्राइस है हमारे पास सेवन, मतलब सात लोगों को हमें सात सौ रुपये बांटना है, ठीक है। अब ईच प्राइस यहाँ लिख देते हैं, each prize in twenty rupees less than, less than its preceding, preceding price. इसका मतलब क्या हो रहा है कि भैया हर एक बंदे को अपने ऊपर वाले से बीस रुपये कम मिलते जा रहे हैं, ठीक है, ये इस तरह से समझ लो। तो यहाँ पर ये बताओ पहले वाले को कितने रुपए मिले, पता है नहीं ना, तो उसको लेट कर लेते हैं। यहाँ किया let first price, first price, तो जो फर्स्ट प्राइस हो जाएगा उसको हमने यहाँ पर लेट कर लिया एक्स रुपीज़, ठीक है। अब इसी तरह हम लोग सेकेंड वाले को लेट कर लेते हैं। सेकेंड प्राइस जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है, कितना हो जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी रुपीज़। अब थर्ड वाले को हम लोग कर देंगे तो थर्ड वाला हो जाएगा x minus twenty minus twenty, क्योंकि देखो इसको इससे बीस रुपये कम मिले, अब इसको तीसरे वाले को दूसरे वाले से बीस रुपये कम मिलेंगे। अब इसी तरह ये सिलसिला सेवन तक चलता चला जाएगा, ठीक है। तो चलो इसको हम लोग आगे लिख लेते हैं। तो यहाँ तक हमने लिख लिया है थर्ड तक, ठीक है, एंड सो ऑन। अब ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं। अब इसमें हम लोग सिंपल सा बना लेते हैं ए पी। तो हमारी जो ए पी हो जाएगी, यहाँ पे लिखा A P is, okay, A P is हो जाएगी, हम लोग लिखेंगे एक्स कॉमा कर दिया, एक्स माइनस ट्वेंटी कर दिया, और यहाँ कर दिया हमने एक्स माइनस फोर्टी कर देते हैं डायरेक्ट, और यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है, और इसी तरह सो ऑन, गॉट इट। आखिरी में कितना जाएगा x minus okay one twenty हो जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा हमारे पास। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर ना हमारे पास फर्स्ट टर्म क्या दिख रहा है, फर्स्ट टर्म जो कि होता है ए, वो क्या दिख रहा है, एक्स दिख रहा है, और इनके बीच का कॉमन डिफरेंस क्या दिख रहा है, इनके बीच का डिफरेंस दिख रहा है हमें माइनस का ट्वेंटी, ठीक है। और नंबर ऑफ टर्म कितने हैं यहाँ पर, नंबर ऑफ टर्म है सेवन, मतलब सात प्राइस है ना, तो नंबर ऑफ टर्म हो गया सेवन। अब इसका जो लास्ट है, लास्ट टर्म वो क्या है हमारे पास, एक्स माइनस वन ट्वेंटी, ठीक है। देखो ये तीन तक निकालें, चार पाँच छः सात, सातवां निकालोगे तो एक्स माइनस वन ट्वेंटी ही मिलेगा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसके आगे देखो, इसके आगे हमें क्या करना है और कैसे करना है, इसको समझो। यहाँ पर ना हम लोग लगाने वाले फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, सम का। तो सम का फॉर्मूला लगेगा, यहाँ पर लगेगा S N equals to N by two A plus L वाला। ए प्लस एल वाला ही फॉर्मूला क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है लास्ट टर्म हमें पता है, लास्ट टर्म हमें पता है, इसलिए ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। नहीं पता होता तो वो वाला लगाते। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास सम ऑफ एन, मतलब टोटल हमारे पास प्राइस मनी कितनी थी, सेवन हंड्रेड। एस एन हमारे पास क्या हो गया, सेवन हंड्रेड हो गया। एन मतलब होता है कितने लोगों को देना भैया, नंबर ऑफ टर्म सेवन है, तो यहाँ पर सेवन बाई टू। ए हमारे पास है ही, ये कितना है, एक्स है, और लास्ट टर्म हमें पता है कितना है, एक्स माइनस वन ट्वेंटी है। गॉट it, ये तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि टू इधर ले जाते हैं तो ये मल्टीप्लाई में आ जाएगा क्योंकि ये डिवाइड में, और ये सेवन हमारे पास यहाँ पर मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा two x minus one twenty हो जाएगा। इसको कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा hundred into two, two hundred हो जाएगा, टू हंड्रेड हो गया ये, और यहाँ पर है वन ट्वेंटी माइनस का इधर आ जाएगा तो प्लस वन ट्वेंटी, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास टू एक्स। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो थ्री ट्वेंटी, और ये देखो मल्टीप्लाई में इधर आ गया डिवाइड में इक्वल्स टू एक्स इक्वल्स, इससे कैंसिल करेंगे टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व ज़ीरो, तो यहाँ पर एक्स जो आया है वो हमें मिल गया है वन सिक्सटी। कितना मिल गया हमें यहाँ पर, वन सिक्सटी मिल गया। अब हमें बताना था कि कितने रुपए मिल रहे हैं, पहले वाले को कितना मिल रहा है, दूसरे वाले को कितना मिल रहा है, तीसरे को, चौथे को, पाँचवें को, छठे को कितना मिल रहा है। तो सिंपल समझ लो कैसे, पहले वाले को कितना मिला है, फर्स्ट वाले को मिला है, यहाँ लिख देते हैं the prize will be, will be, देखो फर्स्ट वाले को मिल रहा है वन सिक्सटी, क्योंकि फर्स्ट वाले को हमने लेट कितना किया था एक्स, तो एक्स क्या हो जाएगा वन सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास वन सिक्सटी पहले वाले को मिलेगा, दूसरे वाले को इसी से बीस रुपये कम मिलेगा वन फोर्टी हो जाएगा, तीसरे वाले को इससे बीस रुपये कम मिलेगा तो वन ट्वेंटी हो जाएगा, और चौथे वाले को इससे बीस रुपये कम मिलेगा तो ये हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। अब पांचवें वाले को मिलेगा अब इससे बीस रुपये कम तो ये हो जाएगा एट्टी, छठे को मिलेगा साठ, सातवें को मिलेगा फोर्टी, ठीक है, इतना मिलेगा। तो पहले वाले को वन सिक्सटी रुपीज़ और लास्ट वाले को फोर्टी रुपीज़, यही हो जाएगा पूरा हमारा क्वेश्चन का सोल्यूशन। तो देखो है ना कितना ईजी, कितना सिंपल सा, बस आपको बस क्वेश्चन को अच्छे से समझना पड़ेगा, क्वेश्चन समझ लोगे तो सोल्यूशन खुद ही कर लोगे। अब हम लोग बाकी के क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर लगी हो अच्छी तो कमेंट, सब्सक्राइब, लाइक सब कुछ कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Tata, bye bye, take care.